आज मैं बनाने जा रहे हूँ लोगडाउन स्पैशल हम सभी की फेवरेट और मुँ में पानी ला देने वाली रेस्टोरेंट वाली पनीर चिली जिसे आप चिली पनीर भी बोलते हैं अभी बंद में सभी लोग इन चीजों को बहुत मिस कर रहे हैं तो आज पनीर चिली की एक ऐसी रसिपी शेर करने जा रही हूँ कि अगर आप ने इसको मेरे तरीके से बना लिया तो आप रेस्टोरेंट होटल से जादा घर में ही बना कर खाना पसंद करेंगे परफेक्ट रेशो परफेक्ट तरीका और तीन ऐसी होटेल वाली सीक्रेट ट्रिक्स जिसको जानने के बाद सुपर क्रिस्पी और अंदर से जूसी तो चलिए शुरू करते हैं हाई एब्रीवन मैं हूँ पारू कोकवित पारूल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है शुरू करने से पहले फ्रेंट्स आप सभी से निवेदन है घर में रहिए सुरक्षित रहिए अपनों के साथ इंजॉय कीजिए और वीडियो पोसंद आए तो लाइक शेर और चैन बिलकुल जयसे Такजे डाई स्वेदन होते है बस इस तरीके का आपको मेडियम साइ Wars का करना है पनीर को हमें डिक रहें कई तर अभी आप इसे नहीं लेना है जो हो इस प्या श् vantage हो बोल स्दाना होगा एंजिए कि जिसे का माःट अब जी ने दालेंगे लोषित और आप सोस साथी में डाल रही हूं एक बड़ा चम्मच, सिंपल मैदा, इसको कर लीजे मिक्स, जो तरीका में आपको बता रही हूं इससे जो पनीर है उसकी कोटिंग बहुत ही बढ़िया होगी, बिल्कुल इसी तरह आपको करना है, अब इसमें हम डाल देंगे हमारा पनीर, सारे क्यू Сे नते कि अधी दाल सतते हैं, और जडिया अरा र cater भी एक अधी लाओड भी ना हो तो आप क्या करें, अप लीजे मेदा और चावली पाटा, दो बड़े चबश लेलिए मैदा और तीन बड़े चावली पाता, तो मेदा और चावली का अठा मिला करके इसमें बडेया से क् जो भी कॉन स्टार्च और मेदा करेंगे तो मैंने आपको सारे यह उप्शन बता दिये जिसे कि आप इजी लिए इसको लॉक्डाउन में भी बना पाए अब इसमें जाएगा सबसे पहले नमक, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे उपर से, अब जो नेक्स जरूरी चीज़ जब आप पनीर चिली बनाएंगे तो पनीर आपको फीका नहीं लगेगा अपने नाम की तरह एकडम चिली मज़ेदार आपको पनीर में भी टेस्ट आएगा अब यहां पर हमें कोई पनीर के पकोड़े तो बनाने नहीं है इसलिए कोई आपको घोल या बैटर बिलकुल नहीं बनाना है अब आप लीज़े चमबच और बिलकुल लाइट हेंड़ इसको कोट कर दीज़े और एक बोल में करके करें जिससे की सब तरफ से यह कोट हो जा अब यहां क्या फायदा हुआ जो हमने नीचे पहले डाला फिर उपर उसे सब तरफ से एकी बार में बढ़िया पनीर की कोटिंग हो गई ऐसा करने से जब आप पनीर को फ्राय करेंगे तो उसकी उपर की लेयर एक्टम सुपर क्रिस्पी हो जाएग यह प्यार आजागा और जब आप उसे पनीर चिली बनाएंगे तो वह बिलकुल भी मुलाइम नहीं बढ़ेगा एक तम करारा पन होगा और काफी तक करारे बने रहेंगे तो आप इस ट्रिक को जरू ट्राय करें तो सबसे जरूरी पॉइंट किसी भी बैटर में डिवो करना इसको बिलकुल इस तर तो बहुत ही ज़रूरी टिप तो आप कड़ाई में डालेंगे थोड़ा सा ओयल बस इतना भर के शैलो फ्राइंग हो जाए और बढ़ी अगर हो गया है फ्लेम को कर दीजे यहां पर मीडियम और मीडियम पर एक पीस आप उठाईये पनीर का और इस तरह से इसको शैलो फ्र होने देंगे उसके बाद हम इसको चममत से रोटेट कर देंगे और यह देखिए पनीर 1 भी 20 आप देख सकते हैं नीचे तले में चिपका नहीं है कैसे रोटेट हो रहा है तो बस इस स्टेज पर इस पूँन से धीरे-धीरे आप थोड़ा-थोड़ा सा पनीर को रोटेट कर पूरे पनीर को ना पनीर आपका इक तल्ये में चिपकेगा और नहीं किसी प्रकार की आपको इसमें परिशानी होगी और ये देखिए एकदम बढ़िया क्रिस्पी क्रंची हमारे पनीर तैयार है पनीर चिली के लिए देख रहे हैं एक भी पनीर चिपका नहीं हो प्रॉपर गोर्डन कलर चारो तरफ आ गया है इस प्रोसेस से तो इस स्टेश्ट मर जब सब तरफ से पनीर एकदम गोर्डन हो जाए आप सारे पीसे निकाल ले कितने संदर देख रहे हैं आप इस बार पनीर चिली मेरी रसीपी से बनाईगा बहती बढ़िया एकदम जबदस्त आपक आप एक पनीर का पीस देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी और क्रंची तयार हुआ है चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टैब अभी जिस कड़ाए में हमने पनीर फ्राय किया था ना जो हमने ओल लिया था उसमें से आप क्या करें तीन बड़े चमच ओल की हमें जरुवत है बाक कि जो भी मंचूरियन या पनीर चिली ऐसी जो भी चीज़ बनाते हैं इनकी पूरी कोकिक हाई फ्लेम पर होती है तो फ्लेम को कर दीजे हाई ओल को करेंगे बड़िया से गरम अब मैंने यह यह पर लिये पनीर चिली बनाने के लिए कुछ फ्लेवर फुल चीज़ है तो यह यह अब लिये एक प्यास जिसको मैंने बल्ब्स की फ़म में कट कर लिया है तेखे हैं बिलकुल इस तरह से पैटल की दरा से एक बड़ा चम्मच ग्रेटेड अधर एक बड़ा चम्मच ग्रेटेड लेसन लेसन वगर बढ़िया से बहुत यह अग अगर नहीं खाते हों तो सिंपल सबस्ब से आर पनीर चिली तयार कर सकते हैं। लगवग 3-4 हरी मिर्जे को मैंने डिया अब लन्बाइ में कुटकर लिया है और यह मैंने लिया है लगवग 1 रस को मैंने डास यृक एःसी नीश प्टोरी मेंज कुटकर लिया है काती है आप सmers इंच टोरों के न कां इसी चीज जो ना अविलेबिलो, उसके बगेर भी आप इसको बना सकते हैं, ऑल हो गया है बिलकुल बढ़िया गरम, अब सबसे पहले इसमें हम डालेंगे अद्रा, लैसन, और सिलिटेड हरी मिर्च, हरी मिर्च बगरा कम ज्यादा आप अपने अनुसार कर सकते हैं, अब आप इसमें डाल दे कुछ सेकंड बात हमारी प्याज, और प्याज को भी हलका सा इस्टा फ्राय कर लेंगे, यह में याद रखना है जो भी बेजी हम डाल रहे हैं, उनका क्रंच बना रहे हैं, मुलाइम नी पढ़नी चाहिए, और इसी स्टेश पर मैं डाल रहे हूं इसमे इसमें अगे डालने वाले हैं, उनमें भी नमक होता है, और जो पनीर हमने तयार किया है किरिस्पी उसमें भी हमने नमक डाला था, तो यह देख लिए कितना नमक डालना है, अब सबजीों का कच्छा पन निकल गया है, और बढ़िया क्रंच आ गया है, तो बस इसे स्टेश इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, सोया सॉस से बड़ी बड़ी अफलेवर रहता है, और यहां पर मैंने डाक सोया सॉस लिए इसमें एक बड़ा चम्मच डाल रही हो, आपके पास अगर दूसरी वाली हो ना वह आप थोड़ी ज्यादा भी डाल सकते हैं, कलर आप पहले देख लें, एक साथ जादा मट डालिएगा, दो बड़ा चम्मच रैट चिली सॉस, अब पनीर चिली बना रहे है तो इसका डालना तो बनता है, और रैट चिली सॉस को भी अच्छे से कर देंगे, मिक्स, और फ्लेवर को बैलाइन्स करने के लिए मैं इसमें दो बड़े चम्मच टमैटो केचप, आपकी चॉइस है कम जादा जिसे सापसे आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं, और सारी सॉसेज को बढ़िया से कर लेंगे, मिक्स, और यहीं पर मैं इसमें डाल रही हो, आदा चोटी चम्मच सफेद सिर्का यानि की वाइट बनेगा हो तो डालिएगा नहीं हो तो कोई बात नहीं है, वैसे भी जो हमने इसमें सॉसेज डाली है ना उन सब में पहले से ही विनेगर होता ही है, तो इसके बगहर भी आपका काम चल जाएगा, मैं सारी चीज़े आपको बताती जा रही हूँ जिसे कि आप अभी की कंडिशन में इसको बढ़िया से बना पाएं, अब यह देखिए नेक्स जरी चीज़, यहां मैंने लिए एक चोटी चमच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, तो इसमें आप दालिए थोड़ा सा पानी और इसमें घोल बना लिए यह बहुत ही ज़रूरी है, इससे जो लुकिंग फ्लेव आपकी परीड चिली में आएगा बिलकुल होटेल जासा है, यही होटेल वाले करते हैं, अब जैसे मान लीजे आपके पस रेड चिली सॉस नहीं है घर में तो यही वाला घोल थोड़ा बना के वही डाल सकते है, तो वह रेड चिली सॉस जासा काम कर जाएगा, और इसे स्ट जाएगी, यह बहुत जरूरी है, और यह देखिए सॉस भी हमारी बढ़िया से पक गई है, तो इस स्टेज पर आप लीजे एक बड़ा चमच, कॉन स्टार्च या इसमें आप डालिए दो से तीन बड़े चमच पानी, और पानी डाल करके इसका एक घोल बना लीजे, तो ज मिक्स कर दीजे, और सारा डाल करके, अच्छे से मिक्स करके, आप मीडियम हाई फ्लेम पर इसको पका लें, और बस इस तरह से थोड़ा सा पका लेंगे, और देखिए क्या मस्त हमारी सॉस तयार हुई है, तो बस इस स्टेज पर जब सारी सॉस बढ़िया से पक जाए उसमे हम डाल देंगे हमारे सारे क्रिस्पी क्रंची पनीर और पनीर डाल कर आप बस एक बार इसको इस तरह से तॉस कर दें घुमा दें बस बहुत जादा बिल्कुल नहीं पकाएंगे वर नसारा जो पनीर है वो बहुत देर तक क्रंची नहीं रहेगा जरूरी टिप बस इस तरह से एक बार आपको कोट करना है और बस सिफ 30 सेकंड आप इस तरह से इसको चला ले ये देखिए हुए ना एक जबरदस्त वाली कोटिंग आप एक पनीर का पीस देख सकते हैं मस्त एक दम कोट वाए सॉस में यही होता है परफेक्ट रेशो परफेक्ट तरीका और परफेक्ट टेक्च्चर पनीर चिली बनाने का ओरिजिनल रेसिपी बिल्कुल भी आप देख सकते हैं ऐसा ड्राइड नहीं बनाए एक दम जैसा टेक्चर और जिस तरीके की कंसिस्टें पनीर चिली तयार हुआ है बस इस स्टेज में गैस को करेंगे ओफ और इसके ओपर गानिश कर देंगे थोड़ा सा इस प्रिंगन यान ग्रीन वाव लुकिंग देखिए जितना देखने में सुंदर खाने में तो इतना मस्त के आपको मजा आ जाएग इसे बना करके अब अब ही बनाईए होटेल वाला पनीर चिली और सबको दीजे इस पनीर चिली का सर्प्राइज जो भी खाएगा वही तारिफ करेगा तो चलिए फटा फट से करते हैं इसको सर्प और ये लीजे बिलकल तयार है हमारा जबदस टेस्टी होटेल और रेस्टरेंट वाला पनीर चिली या फिर आप इसे चिली पनीर भी बोल सकते हैं अब जैसे ये तो मैंने बना रहा है ड्राई चिली पनीर अगर आप ग्रेवी वाला चाहिए हो ना तो वह चो सॉस बनाई उसे पानी की मातरा बढा लीजेगा तो आपका ग्रेवी वाला पनीर चिली तायार जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि पनीर अग्रिस्पी दिख रहा है और सब तरफ से सॉस से कोटेड है जिस तरीके से मैंने ये पनीर चिली बनाया आप जरूर बनाईएगा बहती ब अगर आप बनाएगा तो प्लीज प्लीज उसकी एक पिक्चर मेरे साथ इंस्टाग्रम पर जरूर शेयर कीजेगा तो ये लीजे बिलकुल तयार है हमारा होटेल रेस्टुरेंट वाला पनीर चिली इसे पहले भी मैंने आपके साथ बहुत सारी मंचूरियन की रसी शेयर की कीजे सबी फैमिली फ्रेंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम फेस्बुक पर भी जरूर दें सभी रसीपीस की डिटेल्स आप मेरी वेब साइट कुक्वित पारूल डोट कॉम पर देख सकते है थैंक यू फो वाचिंग कुक्वित पारूल जै हिन जै भारत